हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल में। मैं Prashant Kumar Shukla advocate. साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक और इम्पोर्टेंट Latest Judgement के बारे में, जो Crpc की धारा 125 के तहत भरण पोषण से संबंधित एक इम्पोर्टेंट Judgement के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं इस इम्पोर्टेंट Judgement को। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना तो मत भूलिएगा। आइए जानते हैं इस इंपॉर्टेंट Judgement में। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने पति को नोटिस यानी कि जो समन की जो सेवा के तरीके के उल्लेख की जो कमी का हवाला देते हुए जो एक्स पक्षी है यानी कि एक्स पार्टी जो भरण पोषण के जो आदेश को रद्द कर दिया। इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने हाल ही में अतिरिक्त प्रधान न्यायाधीश यानी कि परिवार न्यायालय यानी आगरा द्वारा जो पारित भरण पोषण का एक पक्षीय आदेश जिसे एक एक्स पार्टी यानी कि परिणामी और वसूली वारंट को इस आधार पर रद्द कर दिया कि पति को नोटिस यानी समन की जो सेवा के जो तरीके का उल्लेख नहीं किया गया था। आदेश यानी कि पार्टियों के बीच जो समझौता को ध्यान में रखते हुए जो मामला ये था कि प्रतिवादी पत्नी ने Crpc की धारा 125 के तहत भरण पोषण का मामला दायर किया। परिवार न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश ने के समक्ष खुद को नाबालिग का अभिभावक बताते हुए अपने और अपने नाबालिग बेटे के लिए भरण पोषण की मांग की। प्रतिवादी यानी पत्नी ने दावा किया कि विवाह के समय उसके मायके पक्ष ने उपहार और दहेज के रूप में शादी में लगभग 10 लाख रुपए खर्च किए, जिसमें एक आल्टो कार, 3 लाख रुपए का डिमांड ड्राफ्ट यानी 11,000 रुपए नकद भी शामिल थे। गहने और गृहस्थी। इसके बाद यह भी आरोप लगाया गया है कि दहेज की और मांग की गई। प्रतिवादी पत्नी को मानसिक और शारीरिक क्रूरता का भी शिकार बनाया गया जब वह गर्भवती थी। उसे कथित तौर पर उसे घर से भी बाहर निकाल दिया गया और उसने अपने बच्चे को अपने माता-पिता के घर में ही जन्म दिया। वैवाहिक घर में आने जाने के बाद पति के खिलाफ शिकायत दर्ज की गई। प्रतिवादी पत्नी ने अपने माता-पिता के घर वापस चली गई। यहाँ कहा गया कि प्रतिवादी पत्नी एक गृहिणी है और उसके पास आय का कोई भी स्रोत नहीं है, जबकि संशोधनवादी यानी पति ने एक मैकेनिकल इंजीनियर और सभी स्रोतों से उसकी जो मासिक यानी उसकी इनकम है लगभग पचास हजार रुपये प्रति माह है। पुनर्रक्षण करता यानी पति को पत्नी और नाबालिग बेटे के भरण पोषण के लिए प्रति माह पंद्रह हजार रुपये भुगतान करने का भी निर्देश दिया गया। पति को नोटिस जारी किया गया है लेकिन वह उपस्थित नहीं हुआ तो एक पक्षीय आदेश पारित किया गया जिसमें कहा गया है कि पत्नी ने अपने पति और बेटे को छोड़ दिया गया है और अपने वैवाहिक दायित्वों का वहन करने में भी विफल रहा है। निचली अदालत ने आगे कहा कि पति की गैर हाजिरी के कारण पत्नी के बयानों का खंडन नहीं किया गया और इस तरह यह साबित होता है कि कोर्ट ने रुपए भरण पोषण देने का आदेश दिया। आवेदन दाखिल करने की तिथि से आवेदक को छः हजार रुपये प्रति माह और उसके नाबालिग बेटे को तीन हजार रुपये प्रति माह, जो कि प्रत्येक माह दस तारीख को देय है। चूँकि जो पुनरीक्षणकर्ता ने यानी कि उपरोक्त राशि का भुगतान नहीं किया था तो भरण पोषण की जो बकाया राशि वो दो लाख बावन हजार रुपए के लिए पत्नी द्वारा दायर एक आवेदन पर वसूली भी वारंट जारी कर दिया गया था। संशोधनवादी ने पति के जो थे उन्होंने की वकील ने यह तर्क दिया कि जो प्रतिवादी पत्नी से अलग रहना चुना था और सर्वोत्तम प्रयासों के बाद उसके साथ अपने वैवाहिक घर में वापस आने से भी इनकार कर दिया था। यह भी तर्क दिया गया पति ने गाजियाबाद अदालत वैवाहिक अधिकारों की बहाली में धारा नौ के तहत एक याचिका भी दायर की थी। उसकी पत्नी ने जोर देकर कहा कि वह केवल तभी वापस आएगी जब वह अपने माता-पिता को छोड़ देगा। यह भी कहा गया कि दहेज निषेध अधिनियम की जो संबंधित मामलों में पार्टियों के बीच में समझौता भी कर लिया था। इसके अलावा यह भी तर्क दिया गया कि वह एक मैकेनिकल इंजीनियर नहीं बल्कि वह एक मैकेनिकल जो कि अपनी आजीविका कमाने के लिए एक निजी दुकान में काम करता है। यह भी तर्क दिया गया कि प्रतिवादी पत्नी बिना किसी कारण के अपने पैतृक घर में चली गई और पति के खिलाफ भरण पोषण का एक तरफा आदेश टिकाऊ नहीं था। Crpc की धारा 125 का सब सेक्शन 4 पर भरोसा करते हुए कहा गया कि पर्याप्त कारण के बिना रहने से इनकार करने वाली पत्नी भरण पोषण का हकदार नहीं है। ये एक इंपॉर्टेंट बात इसमें थी। तो ये एक इंपॉर्टेंट Judgement जो कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो कि पति को नोटिस यानी जो समन जो सेवा के तरीकों में उल्लेख में कमी का हवाला देते हुए उसके ऊपर जो एक, एक पक्षी जो भरण पोषण का जो आदेश है उसको रद्द कर दिया। तो आशा करते हैं ये Judgement आपको समझ में आया होगा। इस Judgement का जो केस टाइटल मैं description बॉक्स में दे दूंगा, आप जाकर इसको पढ़िए और समझिए। अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी हो तो दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा या हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको किसी केस से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप कॉल पे भी अपना अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो एक नेक्स्ट Judgement सीरीज के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।